हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। यह घटना चक्र ज्योग्राफी का डिस्कशन है और हमारा टॉपिक चल रहा है प्रजाति एवं जनजातियां। इस टॉपिक से रिलेटेड शेष कुछ प्रश्न बचे हुए हैं, पहले इनको कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या 33 पूछा गया है, एक जनजाति जो सरहुल त्योहार मनाती है वह कौन है? एक जनजाति जो सरहुल त्योहार मनाती है वह है मुंडा जनजाति। मुंडा जनजाति अनेक त्योहार मनाती है जिसमें भागे, फागू, कर्मा, सरहुल और सोहराई प्रमुख है। सरहुल त्योहार मार्च अप्रैल माह के दौरान मनाया जाता है। 34 नंबर है, घुमकरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? घुमकरिया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? याद रखिएगा उरांव। उरांव जनजाति का युवा गृह घुमकरिया कहलाता है। उरांव जनजाति में समगोत्रीय विवाह निषिद्ध है। उरांव समाज में बाल विवाह की प्रथा नहीं है। उरांव में विवाह का सर्वाधिक प्रचलित जो रूप है, याद रखिएगा, आयोजित विवाह है। इसमें विवाह का प्रस्ताव वर पक्ष के सामने रखा जाता है। इस विवाह में वर पक्ष को वधु मूल्य देना पड़ता है। उरांव गांव का मुखिया महतो कहलाता है। उरांव गांव की पंचायत को पंचोरा कहा जाता है। 35 नंबर है, उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन है? उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है, बताइए, थारू जनजाति। प्रश्न काल के दौरान अगर बात करें तो उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति जौनसारी थी। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड में निवास करने वाली जनजातियां एवं उनकी जो संख्या है आप देख सकते हैं। थारू की जो जनसंख्या सबसे ज्यादा है। इसके बाद जौनसारी, बुक्सा, भोटिया और राजी जो आंकड़ा है इसके आधार पर अगर बात करें तो उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति थारू है। प्रश्न संख्या 36 है, मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है, क्योंकि मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है क्योंकि घाटियां कटकों की अपेक्षा ठंडी है। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है। मिजोरम में बस्ती संरूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रैखिक प्रतिरूप का है क्योंकि घाटियां कटकों की अपेक्षा अधिक ठंडी है और विशेषकर रातों में। 37 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए जो ऑप्शन है डाउटफुल है। 2011 के जनगणना के अनुसार विकल्प में दी गई जनजाति एवं राज्य तथा उसकी उस राज्य में जनसंख्या जो है आप देख सकते हैं। भोटिया उत्तर प्रदेश में जनसंख्या 5196, खासी मेघालय में 14,11,775, टोडा तमिलनाडु में संख्या कितना है 2002, संथाल झारखंड में संख्या कितना है 27,54,723। तो दिए गए तथ्य के आधार पर उक्त प्रश्न के किसी भी विकल्प का चयन नहीं किया जा सकता है।
38 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें जो बी ऑप्शन है ओणम का संबंध आंध्र प्रदेश से दिया गया है, जो कि ओणम केरल राज्य का त्योहार है, न कि आंध्र प्रदेश का। 39 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए डी ऑप्शन में जो दिया गया सिक्किम का जो संबंध है, मुख्य भाषा जो दिया गया तिब्बती दिया गया है, जो कि सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए याद रखिएगा सिक्किम राज्य की मुख्य भाषा नेपाली, भूटिया और लेप्चा है, जबकि अन्य राज्यों की भाषाएं सुमेलित है, जो ऑप्शन में दिया गया है। 40 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? जो ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन जो है डाउटफुल है, तो हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जनगणना 2011 के अनुसार अगर बात किया जाए तो सभी विकल्प जो है सही सुमेलित हैं, जो ऑप्शन में दिया गया है। विकल्प सी में भोटिया के स्थान पर जो है भूटिया होता है, तो विकल्प सी का चयन उत्तर विकल्प के रूप में होता है। भोटिया के स्थान पर भूटिया, ठीक है। भोटिया जनजाति उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्यों में पाई जाती है, जबकि भूटिया जनजाति सिक्किम, असम और पश्चिम बंगाल राज्यों में पाई जाती है। तो वर्ड पर ध्यान दीजिएगा, भोटिया और भूटिया, ठीक है। 41 है, भील जाति कहां पाई जाती है? भील जाति कहां पाई जाती है? तो महाराष्ट्र में, याद रखिएगा। भील जनजाति भारत के गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना सहित कर्नाटक, त्रिपुरा और राजस्थान प्रांतों में अधिवासित हैं। 42 है, भारत की निम्नलिखित जनजातियों में से किसमें बहुपतित्व की प्रथा मानी जाती है? भारत की निम्नलिखित जनजातियों में से किसमें बहुपतित्व की प्रथा मानी जाती है? इसका सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। इसका सही जवाब है जौनसारी और टोडा, यानी सी ऑप्शन 3 एंड 4। देखिए भारत में जौनसारी, खस, टोडा, कोटा, बोटा, तियान एवं इरावा तथा नायर जनजातियों में बहुपतित्व प्रथा का प्रचलन है, ध्यान रखिएगा। 43 सूची 1 सूची 2 के साथ आपको मिलान करना है। एक तरफ जनजाति और दूसरे तरफ उनके निवास स्थल का नाम दिया गया है, तो चलिए मिलान करते हैं। देखिए जो इसका सही ऑप्शन होना चाहिए, बी ऑप्शन को देखिएगा तो सही ऑप्शन है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। भील जनजाति जो है इनका निवास स्थान है राजस्थान, ठीक है।
संथाल का झारखंड, राजी जनजाति जो है इनका निवास स्थान उत्तराखंड, लेप्चा का सिक्किम है, तो याद रखिएगा। 44 है, सूची वन सूची टू के साथ इनको भी मिलान करना है। एक तरफ जनजाति, दूसरे तरफ क्षेत्र का नाम दिया गया है, तो चलिए मिलान करते हैं और इसका सही जवाब क्या होगा तो आपको मालूम है बिरहोर। बिरहोर का जो क्षेत्र है वो है आपका झारखंड, ध्यान रखिएगा बिरहोर का संबंध झारखंड से है। भूटिया का सिक्किम से है, ठीक है, टोडा का तमिलनाडु से है और सेंटिनेली का अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से है। सही ऑप्शन है ए ऑप्शन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और रिवीजन कर लेते हैं। बिरहोर का जो क्षेत्र है वो है झारखंड, भूटिया का सिक्किम, टोडा का तमिलनाडु, सेंटिनली का अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, ध्यान रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और 45 में भी सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं। वैसे आपको मालूम है इसका सही जवाब क्या होगा, आप वीडियो को पॉज कर कर कमेंट करके फिर आगे बढ़ सकते हैं। अगर जवाब मालूम है तो कमेंट करके बताइए। देखिए जो टोडा जनजाति है इनका जो संबंध है किस राज्य से है, तो टोडा का देखिए कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने डिस्कस किया है, टोडा का संबंध है तमिलनाडु से। लेप्चा बताइए, लेप्चा का सिक्किम, बिरहोर, बिरहोर का झारखंड, ठीक है, और गारो का संबंध मेघालय, यानी सही ऑप्शन है बी ऑप्शन। दोबारा से रिवीजन कर लेते हैं। टोडा जनजाति है ये किस राज्य में मिलती है? तमिलनाडु। लेप्चा का सिक्किम, बिरहोर का संबंध झारखंड से है और गारो का मेघालय। 46 में भी आपको मिलान करना है, एक तरफ जनजाति दूसरे तरफ मूल राज दिया गया है। थारू बताइए, थारू का संबंध किस राज्य से है? तो उत्तर प्रदेश, ध्यान रखिएगा थारू उत्तर प्रदेश। भील, भील का संबंध बताइए, भील का है राजस्थान, ठीक है। और गद्दी का, गद्दी का जो संबंध है वह है हिमाचल प्रदेश और मुंडा का झारखंड। तो सही ऑप्शन होगा आपका डी ऑप्शन, ध्यान रखिएगा। और रिवीजन कर लेते हैं। थारू का जो मूल राज्य है वो है उत्तर प्रदेश, भील का राजस्थान, गद्दी का हिमाचल प्रदेश और मुंडा का झारखंड। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 47, सहरिया जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में थे कहां के निवासी हैं? सहरिया जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में थे कहां के निवासी हैं? तो याद रखिएगा राजस्थान के। सहरिया जनजाति राजस्थान की प्रमुख जनजातियों में से एक है। इसका सर्वाधिक संकेंद्रण 12 जिले में है, ठीक है। 48 सूची 1 सूची 2 के साथ आपको मिलान करना है। तो चलिए, एक तरफ जनजाति और दूसरे तरफ उनके निवास स्थान दिया गया है, इसका सही जवाब क्या होगा आप बताइए।
सही जवाब क्या है? तो देखिए इसका सही जवाब होगा, चलिए मिलान कर लेते हैं और ऑप्शन देखते हैं कौन सा ऑप्शन जो है इसके अनुसार सही होगा। जौनसारी, जौनसारी का जो संबंध है किस राज्य से है बताइए? जौनसारी का उत्तराखंड। संथाल का बताइए, संथाल का झारखंड। और भील का, भील का आपको मालूम है, भील जो है मध्य प्रदेश और लेप्चा सिक्किम। यानी जो सही ऑप्शन होना चाहिए वह है आपका बी ऑप्शन। देखिए जौनसारी का संबंध उत्तराखंड से है, संथाल का झारखंड से है, भील का मध्य प्रदेश और लेप्चा का सिक्किम। 49 है, भारत में जनजातियों के निर्धारण का क्या आधार है? भारत में जनजातियों के निर्धारण का जो आधार है वो क्या है? तो सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास। भारत में जनजातियों के निर्धारण के लिए उनके सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास को जो है आधार बनाया जाता है। प्रश्न संख्या 50 है, सुमेलित कीजिए। तो चलिए सुमेल करते हैं इसको। देखिए इसका जो सही जवाब होगा ए ऑप्शन होगा और डिस्कस कर लेते हैं। जो पहाड़ी कोरबा है, जो पहाड़ी कोरबा जनजाति है किस जिले से संबंधित है? तो जसपुर, बैगा, मंडला, मारिया, पतालकोट यानी छिंदवाड़ा, सहरिया, ग्वालियर। तो ध्यान रखिएगा। 51 है सूची वन, आपको बताना है कि सुमेलित कर कर किस राज्य से कौन संबंधित है। तो सुमेल करिए और बताइए कि कौन से जनजाति जो है और किस राज्य से संबंधित है। इसका सही जवाब क्या होगा आपको बताना है। तो देखिए मोपला जो जनजाति है इनका जो संबंध है किस राज्य से है? तो मोपला का केरल से है। मोपला केरल, मोपला केरल, ठीक है, वन का सी हो गया। मुरिया, मुरिया छत्तीसगढ़, ध्यान रखिएगा। टोडा मालूम है, टोडा का संबंध तमिलनाडु से है और मुंडा का उड़ीसा से। तो इसका सही विकल्प होगा आपका डी, डी ऑप्शन, ठीक है। दोबारा से रिवीजन कर लेते हैं। मोपला केरल, मुरिया छत्तीसगढ़, टोडा तमिलनाडु, मुंडा उड़ीसा। 52 है, टोडा जनजाति मुख्यतः निवास करती है। टोडा जनजाति मुख्यतः निवास करती है किस राज्य में? तो तमिलनाडु में, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं। 53 है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? चार कथन है, आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए, देश की कुल जनजाति जनसंख्या के आधे से कुछ अधिक जनसंख्या उत्तर पूर्वी भारत में है।
जो कथन सही नहीं है वो आपका बी ऑप्शन। देश की कुल जो जनजाति जनसंख्या के आधे से कुछ अधिक जनसंख्या जो दिया गया है उत्तर पूर्वी भारत में, यह कथन जो है सही नहीं है। तो देख लेते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार अगर बात करें तो उत्तर पूर्वी भारत में सिक्किम सहित देश की कुल जनजातीय जो जनसंख्या है वह ग्यारह दशमलव नौ जीरो परसेंट, न कि आधे से कुछ अधिक। ध्यान रखिएगा, 2011 के डेटा के अनुसार अगर बात करें तो उत्तर पूर्वी भारत और सिक्किम सहित देश में कुल जनजातीय जनसंख्या जो है ग्यारह दशमलव नौ जीरो परसेंट है, न कि आधे से कुछ अधिक। और इस प्रकार बी कथन जो है आपका गलत है और इसके अलावा ऑप्शन बी के अलावा अन्य सभी कथन सही है। 54 है, भारत के चांगपा समुदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चांगपा समुदाय के संदर्भ में आपको तीन कथन दिया गया है। पहला कथन है वे मुख्यतः उत्तराखंड राज्य में रहते हैं। दूसरा है वे अच्छे किस्म का ऊन देने वाले पश्मीना बकरों बकरियों को जो है पालते हैं और उन्हें अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में रखा जाता है। तो चांगपा समुदाय के संदर्भ में तीन कथन है, आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। तो बताइए, देखिए इसका सही जो जवाब है आपका दूसरा और तीसरा कथन जो दिया गया बिल्कुल सही है, यानी B option is right option. Changpa तिब्बतीय प्रजातीय समूह की अर्ध खानाबदोश प्रजाति है जो मुख्यतः लद्दाख यानी 31 अक्टूबर 2019 से केंद्र शासित प्रदेश के जास्कर क्षेत्र में पाई जाती है और इस समुदाय का मुख्य व्यवसाय पशुपालन है। इन्हें पहाड़ी ढालों पर मवेशियों और पश्मीना बकरों बकरियों के झुंड के साथ अक्सर देखा जाता है। 2011 में इन्हें अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के श्रेणी में वर्गीकृत किया गया था। 55 है, निम्नलिखित आदिम जनजातियों तथा उनके निवास स्थानों के युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित आदिम जनजातियों तथा उनके निवास स्थानों के युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। देखिए जो ऑप्शन है वो है आपका डाउटफुल, तो हम लोग क्लियर कर लेते हैं। कोरबा जनजाति मुख्यतः झारखंड और छत्तीसगढ़ में पाई जाती है। कोरबा जो जनजाति है कहां पाई जाती है? झारखंड और छत्तीसगढ़ में। कोडकू कर्नाटक का एक जिला है जो इस जनजाति से संबंधित नहीं है, इसलिए आपका जो स्पष्ट है विकल्प डी सही सुमेलित नहीं है। प्रश्न में आदिम जनजाति के सुमेलन का जो है उल्लेख है, किंतु दिए गए विकल्पों में कोल और मुंडा आदिम जनजातियां नहीं है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न है 56, नीचे लिखे राज्यों और जनजातियों के युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? नीचे लिखे राज्यों और जनजातियों के युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब है बताइए, मध्य प्रदेश का जो संबंध दिया गया लंबाडा, जो कि सही सुमेलित नहीं है। लंबाडा जनजाति का संबंध आंध्र प्रदेश से है, न कि मध्य प्रदेश से। 57 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? वह आपका जुलू का संबंध उड़ीसा से दिया गया है। जुलू भारत के उड़ीसा में नहीं बल्कि दक्षिण अफ्रीका में निवास करने वाली जनजाति है और अन्य सभी प्रश्नगत युग्म सुमेलित हैं। 58 है, सही जोड़े बनाइए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो बताइए इसका आ, कह सकते हैं कि मिलान करना है, मिलान करके बताइए कि सही जो ऑप्शन होगा वो कौन सा ऑप्शन है। तो मिलान करिए। देखिए इसमें जो सही जवाब है छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा का जो संबंध है वह आपका भारिया, छिंदवाड़ा भारिया। मंडला, मंडला का गोंड और झाबुआ, झाबुआ का संबंध भील से है और आपका जो शिवपुरी का संबंध जो है वह है सहरिया से। तो इसका सही जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन देख लीजिए, C option is right option. देखिए छिंदवाड़ा, भारिया, मंडला गोंड, झाबुआ भील और शिवपुरी सहरिया। 59 है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? निम्नलिखित जनजातियों में से आपको बताना है कि कौन सा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है, वह आपका रेंगमा। रेंगमा याद रखिएगा, रेंगमा एक नागा जनजाति है जो नागालैंड और असम में पाई जाती हैं। हालचू, ओंजे, सोमपेन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी हैं। निकोबारी लोग स्वयं को हालचू कहते हैं, ध्यान रखिएगा। और 60 नंबर है, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजे जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजे जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? आपको बताना है किस राज्य, सॉरी, किस केंद्र शासित प्रदेश में रहते हैं, तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, याद रखिएगा। 61 है, निम्नलिखित स्थानों में से कहां सोमपेन जनजाति पाई जाती है? निम्नलिखित स्थानों में से कहां सोमपेन जनजाति पाई जाती है? तो आपको मालूम है निकोबार द्वीप समूह में। 62 है, जारवा जनजाति पाई जाती है। जारवा जनजाति पाई जाती है कहां पर? याद रखिएगा, जारवा जनजाति निकोबार द्वीप में पाई जाती है। जारवा जनजाति अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की एक प्रमुख जनजाति है। यह भारत की सर्वाधिक आर्द्र जनजाति है। यह जनजाति दक्षिण और मध्य अंडमान द्वीपों के पश्चिमी तटों पर पाई जाती है। इनके संरक्षण के लिए सरकार के द्वारा जारवा संरक्षित क्षेत्र का निर्माण किया गया है, जो कि वर्तमान में 28 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। 63 है, जारवा जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में रहे कहां के निवासी हैं? जारवा जनजाति के लोग जो हाल ही में चर्चा में रहे कहां के निवासी हैं? तो जारवा जनजाति के लोग अंडमान निकोबार के निवासी हैं, डी ऑप्शन। 64 है, निम्नलिखित राज्य और केंद्र शासित राज्यों में जारवा जनजाति का निवास स्थान है। निम्नलिखित राज्य और केंद्र शासित राज्यों में जारवा जनजाति का निवास स्थान है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, ध्यान रखिएगा। 65 है, भारत की सर्वाधिक आध जनजाति है। बताइए भारत की सर्वाधिक आध जनजाति है कौन है? नाम है जारवा जनजाति, बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न है 66 है, मंगानियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय। मंगानियार के नाम से जाना जाने वाला लोगों का समुदाय पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात है। ध्यान रखिएगा, जो मंगनियार के नाम से जाने जाने वाला जो लोग हैं, ये समुदाय जो है पश्चिमोत्तर भारत में अपनी संगीत जो संगीत परंपरा है इसके लिए ये विख्यात हैं। मंगनियार राजस्थान के रेगिस्तानों में निवास करने वाला मुस्लिम समुदाय है और ये अपनी संगीत परंपरा के लिए विख्यात हैं। 67 है, निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? याद रखिएगा कोरवा। झारखंड की 32 जनजातियों में से 8 जनजातियां आदिम जनजाति समूह में आती हैं। इनमें कौन कौन है? 8, याद रखिएगा 8 जनजातियां जो है आदिम जनजाति समूह में आती हैं और ये है असुर, बिरहोर, बिराजिया, कोरवा, परहिया यानी बैगा, सबर, मालपहरिया और शौरिया, शौरिया पहरिया, ये शामिल है। झारखंड की कुल जनसंख्या का 27% भाग जनजातियों का है और 2011 के जनगणना के अनुसार अगर बात करें तो आदिम जनजातियों की जो जनसंख्या है वह 2.23 लाख, ठीक है, 2.23 लाख है 2011 के जनगणना के अनुसार आदिम जनजातियों की जनसंख्या। 68 है, झूमिंग करते हैं, झूमिंग कृषि करते हैं कौन से जनजाति? देखिए खासी जो जनजाति है, खासी जनजाति, और ये लोग जो है व्यापक स्तर पर झूमिंग करते हैं, जो एक प्रकार की स्थानांतरित कृषि है। तो ध्यान रखिएगा खासी जनजाति के द्वारा झूमिंग कृषि की जाती है। 69 है, कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है?
नाम है खैरवार। कत्था बनाने वाली अनुसूचित जनजाति खैरवार है। क्योंकि कत्था को खैर भी कहा जाता है, इसीलिए माना जाता है कि इसी के नाम पर इस जनजाति का नाम खैरवार पड़ा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 70 नंबर है, सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है। एक तरफ जनजाति और दूसरे तरफ निवास स्थल दिया गया है। तो चलिए मिलान करते हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? संथाल। संथाल का जो संबंध है वह है आपका, बताइए आपको मालूम है, संथाल का झारखंड से। भील का यह भी आपको मालूम है, भील का जो संबंध है वह है आपका, बताइए, राजस्थान। आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं, प्लीज कमेंट किया करिए। टोडा जनजाति का जो निवास स्थल है वह है आपका टोडा तमिलनाडु, और जरावस अंडमान निकोबार। यानी इसका सही जो ऑप्शन होगा वो होगा बी ऑप्शन। रिवीजन कर लेते हैं। संथाल का संबंध झारखंड से है, भील का राजस्थान से है, टोडा का तमिलनाडु, जरावास यानी जारवा का अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। 71 है, कुड़ुक बोली बो, कुड़ुक बोली कौन बोलते हैं? कुड़ुक बोली कौन बोलते हैं? तो याद रखिएगा उरांव। उरांव जनजाति कुड़ुक बोली बोलते हैं। कुड़ुक द्रविड़ परिवार की जो है एक बोली है। 72 है, कौन से राज्य में हल्लाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं? कौन से राज्य में हल्लाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं? तो त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य में हल्लाम नोटिया जनजाति मुख्य रूप से पाए जाते हैं। और 73 में सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं। देखिए जो गदिस है, गदिस का संबंध जो है हिमाचल प्रदेश से है, ठीक है। टोडा का मालूम है आपको, टोडा का संबंध तमिलनाडु से है। खासी का बताइए, खासी का मेघालय से और नागा का मणिपुर से। खासी मेघालय, नागा मणिपुर, ठीक है। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा, देख लेते हैं, D option. D option is right option. Revision कर लेते हैं। गदिस जो जनजाति हैं इनका जो प्रदेश है हिमाचल प्रदेश है, टोडा का तमिलनाडु, खासी का मेघालय और नागा का मणिपुर। किस जनजाति में रसोई घर जिसे लाल बंगला कहते हैं पाया जाता है? किस जनजाति में रसोई घर जिसे लाल बंगला कहते हैं पाया जाता है? भुंजिया। भुंजिया याद रखिएगा, भुंजिया जनजाति में रसोई घर को लाल बंगला कहा जाता है। यह रसोई घर लाल मिट्टी से बनाया जाता है और इसके लाल रंग के कारण इसे लाल बंगला कहा जाता है। 75 है, किस जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है? किस जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है?
तो वो जनजाति है कमार। कमार जनजाति की आजीविका पारंपरिक रूप से बांस पर आधारित है। ये बांस से निर्मित हस्तशिल्पों का जो है विक्रय कर अपनी आवश्यकताएं पूर्ण करते हैं। 76 है, किस विशेष पिछड़ी जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है? किस विशेष पिछड़ी जनजाति की जनसंख्या छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक है? याद रखिएगा बैगा। छत्तीसगढ़ के आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग के आधिकारिक वेबसाइट में उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार, यानी जनगणना 2005-6 के अनुसार बैगा सबसे बड़ी जनजाति है, ध्यान रखिएगा। और यहां पे जो है एक तरफ जनजाति और जनसंख्या दिया गया। अबूझ माड़िया, ठीक है, सर्वे 2002 के अनुसार कितना है? 19,401, कमार का 23,288, बैगा का देख सकते हैं आप, और पहाड़ी कुरबा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 77 है, और बिल्मा नृत्य, सॉरी बिल्मा नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? बिल्मा नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो बैगा। बिल्मा नृत्य बैगा जनजाति के द्वारा किया जाता है। 78 है, गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन है? ओझा। याद रखिएगा, ओझा जनजाति को गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति के रूप में जाना जाता है। 79 है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें सी और डी, सी और डी जो दिया गया है जो कि सही सुमेलित नहीं है। भारिया का संबंध पटलिया से दिया गया और कोरकू का संबंध महार से दिया गया है। गोंड जनजाति की उपजाति है प्रधान, अगरिया, ओझा, नागरची, सोलहास। बैगा जनजाति की उपजाति है बिजवार, नहार, भारोतिया, नरोतिया, रायभैना, कदम भैना, जबकि पटलिया भील जनजाति की उपजाति है तथा महार अनुसूचित जाति है, जाति है। नहाल सॉरी नहाला, ववारी, उड़िया और मुआसिरुमा कोरकू की उपजातियां हैं। मुआसिरुमा याद रखिएगा। प्रश्न संख्या 80 है, निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है? टोडा का संबंध केरल से दिया गया जो कि सही सुमेलित नहीं है। भील याद रखिए गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और राजस्थान इत्यादि। गदी का हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कोटा का तमिलनाडु से और टोडा तमिलनाडु, टोडा तमिलनाडु की जनजाति है। 81 है, भरमौर जनजाति क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? भरमौर जनजातीय जो क्षेत्र है किस प्रांत में स्थित है आपको बताना है। तो इसका सही जवाब होगा, बताइए सही जवाब है, देखिए जो ऑप्शन दिया गया है भरमौर का भरमौर जनजातीय क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? तो इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश, यानी बी ऑप्शन। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, भरमौर जनजातीय क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में स्थित है। समन्वित जनजातीय विकास परियोजना भरमौर का मुख्यालय शिमला में है। 82 है, सूची वन सूची टू के साथ आपको मिलान करना है, तो चलिए मिलान करते हैं। वैसे आपको पता है भील का संबंध किस आ, मतलब कि राज्य से या इनकी जो अवस्थिति है बताइए। भील का राजस्थान, ठीक है, मिलान कीजिए। गोंड का छत्तीसगढ़, गोंड का छत्तीसगढ़, लिम्बुस का सिक्किम और कोन्याक का नागालैंड, यानी सही ऑप्शन जो है वो है आपका ए ऑप्शन। दोबारा से रिवीजन कर लेते हैं। भील राजस्थान, गोंड छत्तीसगढ़, लिम्बुस सिक्किम, कोन्याक नागालैंड। भील जनजाति राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश आदि राज्यों में पाई जाती है। 83 है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए सी ऑप्शन जो दिया गया खस का संबंध जो है अरुणाचल प्रदेश से दिया गया है, जो कि सही सुमेलित नहीं है। खस जनजाति की अवस्थिति भारत के उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एवं कश्मीर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में है। अन्य शेष विकल्प सही सुमेलित हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है भाषाएं। तो इस टॉपिक को नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना ही। आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जिन लोगों को घटना चक्र का पीडीएफ चाहिए आप हमसे ले सकते हैं, तो कमेंट कीजिए या Telegram channel, Telegram quiz group या आप चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को शेयर किया गया है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।